अगर आप 2024 में अपना खुद का 1000 square feet घर बनवाना चाहते हो तो आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि आपको घर बनाने के लिए कितना खर्च आ सकता है, जिससे कि आप पैसों की व्यवस्था कर सको और बिना रुके आपके घर का काम कंप्लीट हो सके। पहली चीज तो ये आ जाती है कि जिस घर का कॉस्ट हम निकालने वाले हैं वो घर फ्रेम स्ट्रक्चर होगा, यानी कि घर बनाने के लिए कॉलम बीम का इस्तेमाल किया जाएगा। उसकी बाहरी दीवारें जो है वो नौ इंची होंगी, अंदरूनी दीवारें जो है वो चार इंची होगी। और इस घर को बनाने का जो खर्च हम निकालने वाले हैं उसमें फाउंडेशन की खुदाई से लेके आपके घर का जो पेंटिंग वर्क है, इन सभी चीजों को ऐड किया गया है, यानी कि स्टार्ट से लेके एंड तक सभी कॉस्ट को हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। अब ये जो कॉस्ट हम निकालने वाले हैं इसमें कुछ चीजों को हम ऐड नहीं करेंगे, जैसे कि आपके प्लॉट का cost, bore, compound wall, furniture, ऐसी चीजों को हम इस कॉस्ट में नहीं लेंगे। वैसे तो घर बनाने के लिए दो चीजों की आवश्यकता होती है, पहला जो कि होता है मटेरियल और दूसरा जो कि होता है लेबर। इन दोनों चीजों की मदद से आप मकान बनाते हो। तो पहले तो हम ये जानेंगे कि आपको जो मटेरियल लगने वाला है वो कितने प्रमाण में लगने वाला है और उसके क्या रेट होंगे, और उसके बाद हम ये जानेंगे कि लेबर कॉस्ट में आपका कितना पैसा लगेगा। और वीडियो का जो एंड पार्ट होगा वहां पर हम ये देखेंगे कि अगर आपके घर का एरिया चाहे कितना भी क्यों ना हो, आप किस तरह से आराम के साथ ये जान सकते हो कि उस घर को बनाने के लिए आपको कितना खर्च आएगा। तो ऐसी इंपॉर्टेंट चीजों के लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, क्योंकि घर बनाते समय ये वीडियो आपके बहुत काम में आने वाला है। तो सबसे पहला मटेरियल आ जाता है जो कि है सीमेंट। फिर चाहे आपको ब्रिक वर्क करना है, प्लास्टरिंग वर्क करना है, टाइलिंग वर्क करना है या फिर कंक्रीट वर्क करना है, ऐसी सभी जगह पर काम में आता है सीमेंट। तो ये जो सीमेंट है 1000 square feet घर बनवाते समय आपको लगभग 450 सीमेंट बैग तक लग सकती है। और अगर हम इसके रेट की बात करते हैं तो ये कम या फिर ज्यादा हो सकते हैं, पर यहाँ पर हम ऐसा मान के चलेंगे कि 400 रुपए तक हमें एक सीमेंट बैग तक मिल सकती है। तो 450 सीमेंट बैग हमें लगने वाली है। मल्टीप्लाई सीमेंट का रेट जो कि है 400 रुपए, तो हमारा आंसर आ जाता है एक लाख अस्सी हजार रुपए। अब इसके बाद बारी आती है ईंटों की। तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में ही कहा था कि बाहरी दीवारें जो है वो 9 इंची होंगी और अंदरूनी दीवारें जो है वो 4 इंची होंगी। तो यहाँ पर 1000 square feet घर बनाने के लिए आपको लगभग 17,000 तक ईंटें लग सकती है। और अच्छी क्वालिटी की ईंटें अगर आप लेने के लिए जाते हो तो आपको 9 रुपए तक एक ईंट मिल सकती है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, 17,000 मल्टीप्लाई नौ इज इक्वल टू आ जाता है एक लाख तिरपन हजार रुपए। अब ये तो हो गई बात ईंटों की। इसके बाद बारी आती है स्टील की। तो यहाँ पर हमें 1000 square feet घर बनवाने के लिए लगभग साढ़े तीन हजार किलो तक स्टील लग सकता है, यानी कि साढ़े तीन टन तक स्टील हमें लग सकता है। अब ये जो स्टील के रेट है ये कम या फिर ज्यादा हो सकते हैं, पर हम ऐसा मान के चलेंगे कि पैंसठ रुपए प्रति किलो के हिसाब से हमें स्टील मिल सकता है। तो यहाँ पर साढ़े तीन हजार मल्टीप्लाई पैंसठ इज इक्वल टू आ जाता है दो लाख सत्ताईस हजार रुपए, यानी कि दो लाख से लेकर ढाई लाख रुपए तक आपको एक हजार square feet घर बनाने के लिए स्टील के ऊपर खर्च आ सकता है। सीमेंट की तरह ही ज्यादातर जगह पर जिस चीज का इस्तेमाल होता है वो है सैंड, यानी कि आपका प्लास्टरिंग वर्क हो, कंक्रीट वर्क हो, ब्रिक वर्क हो, यहाँ तक कि टाइलिंग वर्क के लिए भी आपको सैंड की आवश्यकता होती है। तो ये जो रेती है आपको 1000 square feet घर बनवाने के लिए लगभग 2000 क्यूबिक फीट तक लगती है और इसका रेट आपके लोकेशन पे डिपेंड करता है, पर यहाँ पर हम ऐसा मान के चलेंगे कि साठ रुपए पर क्यूबिक फीट के हिसाब से हमें रेती मिल सकती है। तो 2000 क्यूबिक फीट हमें सैंड लगने वाली है, मल्टीप्लाई साठ रुपए का हमारा रेट इज इक्वल टू आ जाता है एक लाख बीस हजार रुपए। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आइटम की, जो कि है एग्रीगेट यानी कि गिट्टी, जिसे कि खड़ी भी कहा जाता है। तो ये जो गिट्टी है आपको column, footing, plinth beam, slab, PCC ऐसी जगह पे लगती है। तो 1000 square फीट घर बनाने के लिए आपको 1950 क्यूबिक फीट तक गिट्टी लग सकती है और ये जो गिट्टी है पचपन रुपए पर क्यूबिक फीट के हिसाब से आपको मिल सकती है। तो 1950 मल्टीप्लाई पचपन इज इक्वल टू आ जाता है एक लाख सात हजार दो सौ पचास रुपए। अब नेक्स्ट कॉस्ट जो हम देखने वाले हैं वो है प्लम्बिंग कॉस्ट। तो 1000 square फीट घर बनवाने के लिए आपको जो प्लम्बिंग कॉस्ट आने वाला है वो लगभग पचहत्तर हजार रुपए तक आ सकता है। अब इसमें हम सभी चीजों को ऐड करेंगे, जैसे कि आपके प्लम्बिंग के pipes, overhead water tank, sanitary fittings, tap, mixer. अब यहाँ पर एक चीज के तरफ खास करके ध्यान दीजिए कि अगर आप ब्रिक वर्क वाली सेप्टिक टैंक बनाते हैं तो ये कॉस्ट थोड़ा सा बढ़ सकता है। अब इसके बाद बारी आती है टाइलिंग वर्क की। तो ये जो टाइल का कॉस्ट है ये डिपेंड होता है कि आप कितने कॉस्ट वाली टाइल अपने घर के अंदर लगाते हो। पर हम यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए ऐसा मान के चलेंगे कि आप घर के अंदर 40 से लेके 45 रुपए पर square फीट वाली टाइल जो है अपने फ्लोरिंग के लिए लगवाओगे। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो 1000 square फीट घर बनवाते समय आपको टाइलिंग के ऊपर जो कॉस्ट आएगा वो पैंसठ हजार से लेके सत्तर हजार रुपए तक आ सकता है। अब टाइलिंग वर्क में हमने ग्रेनाइट को ऐड नहीं किया था, जिसको कि अब हम देखेंगे। तो 1000 square फीट घर बनवाते समय आपको जो ग्रेनाइट के ऊपर कॉस्ट आ सकता है वो डिपेंड करता है कि आप कहां पर ग्रेनाइट इस्तेमाल करते हो। एग्जाम्पल के लिए कुछ लोग जो है अपने किचन प्लेटफॉर्म के लिए ही ग्रेनाइट इस्तेमाल करते हैं, पर कुछ जगह पर आपका जीना टप्पा, विंडो फ्रेम, डोर फ्रेम ऐसी सभी जगह पर ग्रेनाइट का इस्तेमाल किया जाता है। तो ऐसे समय में ग्रेनाइट के ऊपर आने वाला कॉस्ट भी बढ़ जाता है। तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो आपको जो ग्रेनाइट के ऊपर कॉस्ट आ सकता है वो पचपन हजार से लेके साठ हजार रुपए तक आप कंसिडर कर सकते हो। अब ग्रेनाइट के बाद बारी आती है आपके घर के इलेक्ट्रिकल वर्क की। तो इलेक्ट्रिकल वर्क पे आपका जो खर्च होने वाला है वो 1000 square फीट के लिए आप ऐसा मान के चल सकते हो कि पचासी हजार रुपए तक आपको इलेक्ट्रिकल वर्क का कॉस्ट लग सकता है, जिसमें कि सभी चीजें ऐड की गई है, आपके वायर से लेके switch, socket, tube, fan, bulb, ऐसी सभी चीजों को इसमें ऐड किया गया है। अब हम खिड़कियों के तरफ आते हैं। खिड़कियों के लिए हम एल्यूमिनियम विंडो को कंसिडर करेंगे और 1000 square फीट घर बनवाते समय आपका जो एल्यूमिनियम विंडो पे खर्च आएगा वो सड़सठ हजार से लेके सत्तर हजार रुपए तक आ सकता है, जिसमें कि आपको अच्छी क्वालिटी की एल्यूमिनियम विंडो फिट करके मिल सकती है। तो डोर का जो कॉस्ट है वो डिपेंड होता है कि आपके घर के अंदर कितने डोर्स है और आपने कौन से मटेरियल का इस्तेमाल किया है अपने डोर को लगवाने के लिए। अगर आप सागवान के तरफ जाते हो तो आपको और भी ज़्यादा खर्च आ सकता है, पर यहाँ पर हम रेगुलर डोर को कंसिडर करेंगे।
तो 1000 square फीट घर बनवाते समय डोर के ऊपर आपका सत्तर हजार रुपए तक कॉस्ट लग सकता है। इसके बाद बारी आती है पेंटिंग वर्क की। तो पेंटिंग का जो कॉस्ट है वो डिपेंड करता है आपके पेंटिंग मटेरियल के ऊपर और आपका जो लेबर कॉस्ट है उसके ऊपर, क्योंकि पेंटिंग का लेबर कॉस्ट भी अच्छा खासा होता है। तो पेंटिंग के लिए अगर हम रेगुलर और अच्छे क्वालिटी का ब्रांडेड पेंट इस्तेमाल करते हैं तो एक हजार square फीट के लिए हमें अस्सी हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। उसके बाद आपका जो जीना है उसके लिए हम स्टेनलेस स्टील की रेलिंग को कंसिडर करेंगे तो यहाँ पर आपको पंद्रह हजार से लेके अठारह हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। यानी कि अगर हम सिर्फ मटेरियल कॉस्ट के बारे में देखते हैं तो एक हजार square फीट घर बनवाते समय हमें लगभग बारह लाख रुपए तक खर्च आ सकता है। अब ये तो हो गए मटेरियल का कॉस्ट। अब जानते हैं लेबर कॉस्ट के बारे में। तो जैसे कि हम जानते हैं हमें ब्रिक वर्क, प्लास्टरिंग वर्क और आरसीसी के लिए कॉन्ट्रैक्टर की जरूरत पड़ती है, तो उनका कॉस्ट जो है वो square फीट के हिसाब से होता है। तो 2024 में वो आपसे लगभग इन तीनों कामों के, यानी कि प्लास्टरिंग वर्क, ब्रिक वर्क और सेंटरिंग, इन कामों के लिए दो सौ पैंतीस रुपए तक पर square फीट के हिसाब से आपसे चार्ज ले सकते हैं। अब ये जो रेट है हजार square फीट से हम मल्टीप्लाई करते हैं जो कि हमारे घर का एरिया है, तो हमारा आंसर आ जाता है दो लाख पैंतीस हजार रुपए। इसके बाद अगर हम बात करें टाइलिंग वर्क की, तो टाइलिंग वर्क के लिए आपको एक हजार square फीट के लिए पचास से लेकर साठ हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। अब ये जो खर्च हमने यहाँ पर निकाला है इसमें आपका टाइलिंग वर्क के साथ ग्रेनाइट वर्क का कॉस्ट भी ऐड किया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें प्लम्बिंग वर्क की, तो प्लम्बिंग का जो लेबर कॉस्ट है वो आपको एक हजार square फीट के लिए बीस हजार से लेकर पच्चीस हजार रुपए तक आ सकता है। तो एक हजार square फीट घर बनवाते समय आपका जो लेबर के ऊपर कॉस्ट आ सकता है वो चार लाख रुपए से लेके पांच लाख रुपए तक हो सकता है। तो अब आते हैं वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के तरफ कि अगर हम 2024 में एक हजार square फीट घर बनाते हैं तो हमें कितना खर्च आ सकता है। तो अगर आप 2024 में एक हजार square फीट घर बनवाना चाहते हो तो आपको साढ़े पंद्रह सौ रुपए पर square फीट से लेके सत्रह सौ रुपए पर square फीट तक खर्च आ सकता है। यानी कि एक हजार square फीट घर बनाने की जो लागत है वो 2024 में आपको पंद्रह लाख पचास हजार से लेके सत्रह लाख रुपए तक आ सकती है। तो अब हमने ये तो जान लिया कि घर बनाने के लिए हमें कितना खर्च आ सकता है, पर यहाँ पर ये जो कॉस्ट हमने आपको बताया है इससे आपको थोड़े से ज्यादा पैसों का अरेंजमेंट करके रख लेना चाहिए, क्योंकि घर का जो कॉस्ट है वो डिपेंड होता है कि आपके घर का प्लान किस हिसाब से है, आपको मटेरियल किस रेट में मिलते हैं, आपके यहाँ पर लेबर चार्ज कितने हैं, क्योंकि घर बनाते समय कुछ अनएक्सपेक्टेड खर्चे भी हो जाते हैं। अब हमने ये तो जान लिया कि एक हजार square फीट घर बनाने के लिए हमें कितना खर्च आता है, पर अगर आपके घर का एरिया कम या फिर ज्यादा है तो आप कैसे जान सकते हो कि आपको घर बनाने के लिए कितना खर्च आएगा। इसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दी है, उस लिंक पर अगर आप क्लिक करते हो तो इस तरह का एक कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। वहां पर आपको सिर्फ आपके घर का एरिया डालना है और आपको डायरेक्टली आंसर मिल जाएगा। और अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो कि 2024 में ठेकेदार आपसे कितना रुपए चार्ज ले सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आप खुद का मकान बनवा रहे हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल पे जो वीडियो है वो घर बनाते समय आपके बहुत काम में आएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकती है।